Hey guys, welcome to Target Sarkari Naukri. मैं हूं शाद अली। ये सेशन उत्तर प्रदेश में होने वाली साल 2021 की सभी परीक्षाओं के लिए बेहद इंपॉर्टेंट है। इस वीडियो सेशन से आपकी परीक्षा में दो से तीन प्रश्न जरूर पूछे जाएंगे। ऐसा इसलिए है क्योंकि अगर हम उत्तर प्रदेश राज्य स्तर पर देखें या फिर भारत के राष्ट्रीय स्तर पर अगर हम बात करें तो बहुत सारे शहरों के नाम, स्थलों के नाम, विभागों के नाम बदले गए हैं साल 2020 में। जैसे एयरपोर्ट्स के नामों में बदलाव किए गए हैं, रेलवे स्टेशन के नामों में, अलग-अलग विभागों के नाम में और अलग-अलग शहरों के नाम में। तो हम इसको उत्तर प्रदेश स्पेशल में शामिल करते हुए जो राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जो भी बदलाव किए गए हैं अलग-अलग स्थलों में, उन सबको यहाँ डिस्कस करेंगे। तो ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और इस वीडियो पे कम से कम मिनिमम जो है तीन हज़ार लाइक्स आप जो है जरूर कीजिएगा। इतना एम रखते हैं, तीन हज़ार लाइक्स अगर इस वीडियो पे आते हैं तो इसका पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगा, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। आइए शुरुआत करते हैं और आज का पहला बेहद इंपॉर्टेंट प्रश्न देखते हैं अपना। सवाल नंबर पहला है, देखिए एक एक सवाल से जुड़े हुए कई कई सारे सवाल हम यहां कंप्लीट करेंगे। फर्स्ट क्वेश्चन है, केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्रालय यानी ministry of human resource development MHRD का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? इसको जानने से पहले इसका इतिहास जान लेते हैं, यानी इससे जुड़े हुए और स्टैटिक जी के वो प्रश्न आपसे पूछे जाते हैं, पूछे गए हैं प्रीवियस ईयर के पेपर्स में भी। जो हमारा केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्रालय है, इसको नई शिक्षा नीति 2020 के तहत इसके नाम में परिवर्तन कर दिया गया है। आइए समझ लेते हैं कि राष्ट्रीय शिक्षा नीति या नई शिक्षा नीति में क्या है, कैसे इस नीति के तहत इसका नाम बदला गया है। अगर हम बात करें शिक्षा नीति की, तो हमारे देश में स्वतंत्र भारत में शिक्षा पर यह पहली नीति जो है कोठारी आयोग, कोठारी आयोग की सिफारिशों पर बनी थी राष्ट्रीय शिक्षा नीति उन्नीस सौ अड़सठ, नेशनल एजुकेशन पॉलिसी। ये स्वतंत्र भारत की पहली राष्ट्रीय शिक्षा नीति थी। इसके बाद दूसरी शिक्षा नीति आई थी साल उन्नीस सौ छियासी में। अगली शिक्षा नीति जो दूसरी शिक्षा नीति थी वो साल उन्नीस सौ छियासी, साल उन्नीस सौ छियासी में आई थी और इसके तहत ही ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड और जो इग्नू है, Indira Gandhi national open university का विस्तार किया गया था इस नीति के तहत। फिर कुछ दिन बाद साल उन्नीस सौ बयानवे में इसमें संशोधन किए गए। जब हमारी दूसरी शिक्षा नीति आई थी तो दूसरी शिक्षा नीति उन्नीस सौ छियासी में आई थी, इसमें कुछ संशोधन किए गए, तो ये कहलाया राष्ट्रीय शिक्षा नीति में संशोधन उन्नीस सौ बयानवे। इसमें क्या अमेंडमेंट्स किए गए थे इस शिक्षा नीति में छियासी वाली में? इसमें कुछ जो हमारे व्यावसायिक और जो तकनीकी प्रोग्राम्स होते हैं, जैसे आप कह लीजिए इंजीनियरिंग, इंजीनियरिंग को इंट्रोड्यूस किया गया था इसमें। इसके लिए एक संयुक्त प्रवेश परीक्षा जिसको हम कहते हैं जॉइंट एंट्रेंस एग्जाम, जेई का एग्जाम बोलते हैं, और एक ए आई ट्रिपल ई का एग्जाम होता है, भारतीय इंजीनियरिंग प्रवेश परीक्षा, all India engineering entrance examination, इसमें शामिल किए गए इस संशोधन में।
यानी ग्रेजुएशन में अगर आपको इंजीनियरिंग करनी है तो आपको जेईई एंट्रेंस एग्जाम और ये जो है ए आई ट्रिपल ई के एग्जाम स्टेट लेवल पर और ये राष्ट्रीय स्तर पर इन परीक्षाओं का प्रावधान इस संशोधन में किया गया था। इसके बाद में जो तीसरी और फाइनल राष्ट्रीय शिक्षा नीति आई है वो 2020 की है। और नई शिक्षा नीति के निर्माण के लिए जून 2017 में इसरो के जो पूर्व अध्यक्ष थे डॉक्टर इसरो के जो प्रमुख रहे थे डॉक्टर कस्तूरी रंगन, इनकी अध्यक्षता में एक समिति का गठन किया गया और इस समिति ने साल 2019 में राष्ट्रीय शिक्षा नीति का एक फॉर्मेट, एक मसौदा तैयार किया और साल 2020 में राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 को मंजूरी मिल गई। तो अभी ये भारत में कौन सी शिक्षा नीति है? ये तीसरी शिक्षा नीति है। पहली थी 1968 में, दूसरी 1986 में और तीसरी 2020 में। उन्नीस सौ बानवे में ये संशोधन था, यानी स्वतंत्र भारत स्वतंत्र भारत में आजादी के बाद ये कह सकते हैं हम, ये हमारी तीसरी शिक्षा नीति है। तो पहला सवाल यहां से अब ये बनेगा, सवाल तो ये तीनों चारों बन गए, अब इस नई शिक्षा नीति पे क्वेश्चन कौन सा बनेगा ये देखिए। सवाल ऐसे बनेगा कि हाल ही में केंद्रीय मंत्रिमंडल के द्वारा जो नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 को स्वीकृति प्रदान की गई है, ये किस राष्ट्रीय शिक्षा नीति को प्रतिस्थापित करेगी, यानी किसको रिप्लेस करेगी ये? तो ये साल 1986 वाली को रिप्लेस करेगी, उसके स्थान लेगी अब ये। तो कितने वर्ष हो गए 1986 से लेकर अगर यहां तक देखें तो 34 इयर्स हो गए हैं। तो ये सवाल ऐसे भी फ्रेम हो सकता है कि नई शिक्षा नीति 34 वर्ष पुरानी राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986, national education national policy on education NPE 1986 को ये रिप्लेस करेगी अब। तो एक सवाल ये, और ये राष्ट्रीय शिक्षा नीति जो 2020 आई है इसकी जो समिति बनाई गई थी उसके अध्यक्ष कौन थे? डॉक्टर कस्तूरी रंगन। ये सारे प्रश्न आपके सामने हैं। अब सवाल आते, अब आते हैं अपने क्वेश्चन पे। इसी एनईपी 2020 यानी राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के तहत कैबिनेट ने मानव संसाधन मानव संसाधन विकास मंत्रालय यानी ministry of human resource development MHRD का नाम परिवर्तित कर इसका नाम बदलकर मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन यानी शिक्षा मंत्रालय कर दिया है। तो हमारे प्रश्न का जवाब हमें मिल गया, इसका पहले का आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। तो अब से केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्रालय को शिक्षा मंत्रालय यानी मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के नाम से जाना जाएगा। तो ये हो गया आपका पहला प्रश्न, और इसमें देखिए कितनी सारे क्वेश्चंस हमने कवर किए हैं। इसमें आखिरी क्वेश्चन और देख सकते हैं कि अभी शिक्षा मंत्री कौन है, एजुकेशन मिनिस्टर ऑफ इंडिया कौन है? तो वर्तमान में जो शिक्षा मंत्री है वो हैं रमेश पोखरियाल निशंक। सवाल नंबर सेकंड देखेंगे आज का। राष्ट्रीय वित्तीय प्रबंधन संस्थान जिसको हम बोलते हैं national institute of finance management, इसका नाम किसके नाम पर रखा गया है? यहाँ इसका नाम चेंज कर दिया गया है एनआईएफएम का, और ये नाम किसके नाम पर है? अगर ये पूछे कि कहाँ पर है N H N I F M, N I F M कहाँ पर लोकेटेड है, तो इसको याद रखेंगे ये फरीदाबाद में है। फरीदाबाद कहाँ पर है? हरियाणा में। ये एनसीआर में शामिल है, नेशनल कैपिटल रीजन में आता है फरीदाबाद।
वर्तमान में इसका नाम बदलकर अब क्या हो गया है? Arun Jaitley National Institute of Finance Management, Arun Jaitley राष्ट्रीय वित्तीय प्रबंधन संस्थान। तो इस सवाल का आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी बिल्कुल सही रहेगा। तो अरुण जेटली जी जो है ये पूर्व वित्त मंत्री रहे थे, साल 2014 में ये वित्त मंत्री थे जब बीजेपी गवर्नमेंट आई थी। और अभी वर्तमान में अगर हम बात करें वित्त मंत्री कौन है? फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमन है। अगला इंपॉर्टेंट सवाल देखिए, सारे सवाल ही एकदम इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ चेंज किए गए हैं नाम। केंद्र सरकार ने रक्षा अध्ययन एवं विश्लेषण संस्थान का नाम बदलकर क्या कर दिया है? इसका शॉर्ट फॉर्म है इट्सा, इसको बोलते हैं the Institute for Defence Studies and Analysis. इसका नाम जो किया गया है हमारे पूर्व रक्षा मंत्री मनोहर पर्रिकर के नाम पर कर दिया गया है। जैसे अभी हमने पिछले सवाल में देखा था अरुण जेटली जी को उस संस्थान के आगे उनका नाम लगा दिया, ऐसे ही इसमें किया गया है। तो ये नाम आप याद रखेंगे। इस, इस संस्थान का नाम क्या हो जाएगा? मनोहर पर्रिकर, मनोहर पर्रिकर रक्षा अध्ययन और विश्लेषण संस्थान, यानी Manohar Parrikar Institute for Defence Studies and Analysis. Simple है। तो इसका आंसर ए ऑप्शन। चलिए बताइए वर्तमान में हमारे रक्षा मंत्री कौन है? तो minister of defence Rajnath Singh है। तो ये सवाल हो गया, नेक्स्ट पे चलेंगे। और ये है कहां पर? इट्सा है कहां पर? ये दिल्ली में है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम लोग। झारखंड में स्थित भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान आई ए आर आई की नई बिल्डिंग का नाम किसके नाम पर रखा गया है? चलिए इस सवाल को अगर हम देखें, झारखंड में स्थित जो भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान है, इंडियन एग्रीकल्चर रिसर्च इंस्टीट्यूट, इसकी नई प्रशासनिक और शैक्षणिक भवन का नाम जो है ये जो स्वर्गीय डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी हैं, ऑप्शन बी, इनकी 119वीं जयंती के अवसर पर रखा गया था, याद रखेंगे। ये प्रश्न भी पूछ सकता है कि एग्जैक्ट लोकेशन भी इस इंस्टीट्यूट की आई ए आर आई की, तो ये बरही गोरैया कर्मा जो कि हजीराबाग झारखंड में है ये, ठीक है। तो ये एग्जैक्ट लोकेशन ये भी पूछ सकता है किसके नाम पर यही बना है नई बिल्डिंग, डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी के नाम पर। अगला सवाल देखिए, सवाल नंबर नेक्स्ट देखिए, रेलवे सुरक्षा बल का नाम बदलकर क्या रखा गया है? जो रेलवे पुलिस फोर्स है इसका नया नाम क्या है? जो रेलवे होती है हमारी, रेलवे में जो संपत्ति है, तो रेलवे संपत्ति को बेहतर उसकी संरक्षण की सुरक्षा के लिए जो पुलिस होती है वो होती है आरपीएफ पुलिस, जिसे हम बोलते हैं रेलवे पुलिस फोर्स या आरपीएफ। अभी इसका नाम चेंज किया गया है, वो नाम बताना क्या है नया नाम। चलिए अभी वर्तमान में क्या नाम है देखिए इसका, रेलवे सुरक्षा बल का या रेलवे पुलिस फोर्स या आरपीएफ का नाम बदलकर अब क्या कर दिया गया है, भारतीय रेलवे सुरक्षा बल सर्विसेज।
Indian railway protection force service, भारतीय रेलवे सुरक्षा बल सेवा, ये इसका कंप्लीट नाम है आरपीएफ का, याद रखेंगे। नेक्स्ट अगला सवाल देखिए, प्रवासी भारतीय केंद्र, प्रवासी भारतीय केंद्र का नया नाम अब क्या हो गया है? तो दो क्वेश्चन यहां से याद रखेंगे हम लोग, एक तो प्रवासी भारतीय केंद्र और जो एक दूसरा है विदेश सेवा संस्थान। ये दोनों केंद्रों के नाम, दोनों इंस्टीट्यूट के नाम जो है अब सुषमा स्वराज के नाम पर हैं। तो इसको याद रखेंगे, जो प्रवासी भारतीय केंद्र है इसका नाम अब क्या हो गया है? सुषमा स्वराज भवन। तो इसका आंसर सी हो जाएगा। इसमें एक बिल्डिंग और एक संस्थान और है, दूसरे का नाम याद रखेंगे, विदेश सेवा संस्थान का नाम भी सुषमा स्वराज के नाम पर ही है। Sushma Swaraj institute of foreign services, ये अब नाम किसका बदल के कर दिया है? विदेश सेवा संस्थान को अब इस नाम से जाना जाएगा, और प्रवासी भारतीय केंद्र को सुषमा स्वराज भवन के नाम से। ये दोनों प्रश्न हो गए आपके। अगले पे चलेंगे, प्रश्न के माध्यम से देख लेते हैं इसको भी। विदेश सेवा संस्थान अभी बात की है हमने पिछले ही सवाल में, यही वो सवाल है जिसके हम बारे में बात कर रहे थे पीछे। तो ये क्या है इसका नाम? विदेश सेवा संस्थान का नाम अब इन्हीं के नाम पे कर दिया गया है, सुषमा स्वराज विदेश सेवा संस्थान। नेक्स्ट चलिए अब आते हैं हम अपने उत्तर प्रदेश में जो स्थलों के और कई चीज़ों के नाम चेंज किए गए हैं, वो परीक्षा के लिहाज से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है हमारे यूपी के एग्जाम्स के लिए। अब इसमें पहला सवाल देखेंगे, मतलब आठवां है टोटल ये। उत्तर प्रदेश में निर्माणाधीन जो अंडर कंस्ट्रक्शन है मुगल म्यूजियम, इसका नाम बदलकर किसके नाम पर रखे जाने की घोषणा की गई है? देखिए ये इसकी लोकेशन अगर आपसे पूछेगा लोकेशन कहाँ पर है इसकी, उत्तर प्रदेश के किस जिले में है ये, तो यूपी में जो आगरा है ना, यूपी में, यूपी में आगरा में जो मुगल म्यूजियम है ये अंडर, अंडर कंस्ट्रक्शन है, ये निर्माणाधीन है ये अभी, और इसका नाम जो है अब बदलकर किसके नाम पर रख दिया गया है? ये छत्रपति शिवाजी महाराज म्यूजियम के नाम से जाना जाएगा, ऑप्शन बी। लोकेशन भी पूछ सकता है, तो अब ये मुगल म्यूजियम किसके नाम से जाना जाएगा? यहाँ पर है छत्रपति शिवाजी महाराज म्यूजियम आगरा, ये इसका कंप्लीट नेम होगा। नेक्स्ट चलिए अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखेंगे। हजरतगंज चौराहा जो लखनऊ में है, इसका नाम चेंज करके क्या रखा गया है? तो इसको जो है अटल बिहारी वाजपेयी के नाम पर रखा गया है, इसको अटल चौराहा या अटल चौक के नाम से इसको जाना जाएगा, ऑप्शन सी। देखिए बहुत सारी चीज़ों के नाम जो चेंज किए गए हैं वो मोस्टली ज़्यादातर जो है वो अटल अटल बिहारी वाजपेयी जी के नाम पर ही हैं। अभी देखेंगे आगे भी प्रश्न आएंगे तो उसमें आपको देखने को मिलेगा। तो ये चौराहा किसके नाम से जाना जाएगा? अटल चौक के नाम से या अटल चौराहा के नाम से। नेक्स्ट चलिए क्वेश्चन में दिया गया है ये यूपी का फैजाबाद जिला है, इसका नाम बदलकर अब नया नाम इसका क्या रखा गया है? देखिए इसके साथ साथ कई सारे नाम भी चेंज किए गए हैं, आपको पता है। इलाहाबाद का नाम जो है प्रयागराज किया गया है, ये तो परीक्षा में नहीं आया क्योंकि कॉमन हो चुका है अब काफ़ी। फैजाबाद का जो नाम है इस, इसे चेंज करके अब इसका नाम अयोध्या किया गया है, तो इसका ऑप्शन हो जाएगा बी।
इसके साथ ही जो बस्ती जिला है इसको चेंज करके वरिष्ठ नगर किया गया है। और जो मुगल सराय रेलवे स्टेशन आपने सुना होगा चंदौली में है जो कि, इसको कर दिया गया है पंडित दीनदयाल उपाध्याय नगर। वहां पर मुगल सराय को नगर रेलवे स्टेशन भी इन्हीं के नाम पर कर दिया गया है, पंडित दीनदयाल उपाध्याय रेलवे स्टेशन। तो देखिए इनमें से कोई ना कोई परीक्षा में आपको जरूर टकराएगा। तो ये यूपी के हो गए अभी। अब नेक्स्ट देखते हैं। लाइक्स का याद रखिएगा थ्री थाउजेंड, तीन हज़ार लाइक्स का एम है इस वीडियो के ऊपर, और इसका पीडीएफ जैसे ही ये लाइक्स कंप्लीट होंगे आपको ये पूरा पीडीएफ मिल जाएगा। अभी फिफ्टी क्वेश्चन है लगभग इसमें, तो ये सारे आपको कलेक्शन मिलने वाला है। चलिए इस सवाल को भी हम देख चुके हैं, बस्ती शहर का नया नाम क्या है? ये जस्ट अभी देखा है हमने इसको, इसको वरिष्ठ नगर, ऑप्शन सी वरिष्ठ नगर। चलिए अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखिए, गोरखपुर एयरपोर्ट का या गोरखपुर हवाई अड्डे का नाम बदलकर क्या रखा गया है? तो इसको सिंपल याद रखेंगे, बिल्कुल मिलता जुलता ही नाम है ये। या तो मिलेगा आपको महायोगी गोरखनाथ एयरपोर्ट के नाम से, या सिंपली योगी गोरखनाथ एयरपोर्ट के नाम से, या सिंपल इतना ही मिल जाएगा आपको गोरखनाथ एयरपोर्ट। दोनों एक जैसे ही हैं प्रोनाउंस करने में, आप देख लीजिए, ठीक है, इसको याद रखेंगे। तो ये गोरखनाथ एयरपोर्ट अब जो है, जो गोरखपुर एयरपोर्ट था उसका नया नाम है। ऐसे ही इसके साथ में एक और एयरपोर्ट का नाम चेंज किया गया है यूपी के ही, आगरा एयरपोर्ट का, उसे भी अगले प्रश्न में देखते हैं। तो देखिए ये कलेक्शन जो है क्वेश्चंस का ऐसा कलेक्शन है कि साल 2021 की जो परीक्षाएं हैं उनमें यहाँ से प्रश्न आपको ज़रूर मिलेंगे। अभी और बहुत सारे हैं, बहुत सारे रेलवे स्टेशंस के नाम हैं, अभी अभी बहुत सारे स्टेडियम्स के नाम चेंज किए गए हैं, वो अभी आगे चल रहा है हमारा, इसको डिटेल में हम कर रहे हैं अभी। तो इसमें आगरा एयरपोर्ट का नाम बदलकर क्या किया गया है, तो आगरा एयरपोर्ट को अब जाना जाएगा पंडित दीनदयाल उपाध्याय एयरपोर्ट के नाम से। पंडित दीनदयाल उपाध्याय एयरपोर्ट के नाम से अब आगरा एयरपोर्ट को जाना जाएगा, ऑप्शन सी। अगला, इसके साथ बरेली और कानपुर में एक अलग, इन कानपुर और बरेली में जो एयरपोर्ट है उनके नाम भी चेंज किए गए हैं। तो कानपुर का जो एक एयरपोर्ट है इसका नाम है चकेरी एयरपोर्ट। इस चकेरी एयरपोर्ट का नाम भी चेंज किया गया है और ये किसके नाम पर है? ये ऑप्शन सी है गणेश शंकर विद्यार्थी एयरपोर्ट। ये चकेरी एयरपोर्ट का अब नया नाम है। अब नेक्स्ट वन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट रहेगा बरेली हवाई अड्डा या बरेली एयरपोर्ट का नाम बदलकर क्या किया गया है? तो इसको किया गया नाथ नगरी हवाई अड्डा या नाथ नगरी एयरपोर्ट। तो ये हो गए चार हवाई अड्डे जो यूपी के हैं। भाई देखो परीक्षा में पूछा जाएगा यहां से। अगला बेहद इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बुंदेलखंड एक्सप्रेस वे का नाम बदलकर क्या किया गया है इसमें से? आपको अगर याद है तो आप भी गेस करके देखिए कि कितने आपके इनके सही हो पा रहे हैं। तो बुंदेलखंड एक्सप्रेस वे का जो नाम है वो किसके नाम पर है? अटल बिहारी वाजपेयी जी के नाम पर है। ये भी इसका जो नाम है आपको मिलेगा वो अटल पथ के नाम से मिलेगा। इतना ही नाम है अटल पथ। अटल पथ किसका नाम हो गया अब? बुंदेलखंड एक्सप्रेस वे का। नेक्स्ट वन, और इसकी लंबाई कितनी है इस एक्सप्रेस वे की? दो सौ छियानवे यानी दो सौ नब्बे किलोमीटर आप कह सकते हैं लगभग में। नेक्स्ट वन, अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखिए, ये यूपी के ही चल रहे हैं अभी हम सारे यहाँ क्वेश्चन जितने भी है ना। तो हमने कहा था कि जैसे हम भारत में अलग अलग जगहों के नाम, जो बिल्डिंग्स के नाम चेंज किए गए हैं और यूपी में सबको हम कंबाइंडली करेंगे, तो यहाँ से दोनों ही शामिल हो जाएंगे। तो ये सभी एग्जाम्स के लिए आपका खास हो गया। अब है अयोध्या हवाई अड्डा, जो अयोध्या एयरपोर्ट है इसका नाम चेंज करके क्या किया गया है, तो इसको याद रखेंगे आप, ये मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम हवाई अड्डा है अब अयोध्या एयरपोर्ट का नया नाम। चलिए नेक्स्ट वन देखेंगे, हबीबगंज रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है। अब इससे आप अंदाजा लगाइए ये कहां पर है, ये यूपी में नहीं है, ये एमपी में है। एमपी में कहां? भोपाल। तो इसका आंसर आपको बताना है क्या होगा। जो हबीबगंज रेलवे स्टेशन है इसके लिए जो प्रस्ताव भेजा गया था वो अटल बिहारी वाजपेयी जी के नाम पर ही। हमने अभी आपको बताया था कि ज़्यादातर जो चेंजेस हुए हैं वो अटल बिहारी वाजपेयी जी के नाम पर ही किया गया है परिवर्तन नामों में ज़्यादातर। तो आपने देखा पिछले कई सारे क्वेश्चंस में आ चुकी हैं चीज़ें, तो इसमें भी आप याद रखेंगे अटल बिहारी वाजपेयी जी के नाम पर ही चेंज किया गया है। तो इसको अब अटल जंक्शन बोला जाएगा। जैसे हबीब हबीबगंज जंक्शन है तो उसको अटल जंक्शन के नाम से जाना जाएगा या Atal Bihari Vajpayee railway station. Simple है। अब जैसे हमने अभी यूपी में पढ़े थे, यूपी वाले आपको एक बार याद दिला देते हैं, जो मुगल सराय था, मुगल सराय का नाम किसके नाम पर रखा गया है? पंडित दीनदयाल उपाध्याय। अब वहाँ का रेलवे स्टेशन है तो मुगल सराय रेलवे स्टेशन को क्या कहा गया? पंडित दीनदयाल उपाध्याय जंक्शन या रेलवे स्टेशन वहाँ का। और जो इलाहाबाद जंक्शन है, जो इलाहाबाद जंक्शन है उसका नाम बदलकर क्या कर दिया गया? प्रयागराज जंक्शन। ये भी याद रखेंगे। तो ये देखिए इलाहाबाद जंक्शन का नाम अब क्या है? प्रयागराज जंक्शन। जैसे क्या उसका इलाहाबाद का नाम ही प्रयागराज, तो जंक्शन के नाम भी चेंज कर दिए गए हैं। तो यहाँ से इतने सारे क्वेश्चंस फ्रेम हो रहे हैं हमारे, तो ये यूपी के ही चल रहे हैं अभी तक। आ, ये तो हमारा एमपी का है लेकिन ये यूपी वाला है। नेक्स्ट वन, चलिए अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हाल ही में ये सवाल पूछा हुआ, जितने भी सवाल हमने डिस्कस किए हैं सारे इंपॉर्टेंट है, सारे पूछे हुए हैं परीक्षाओं में। देखिए कोलकाता पोर्ट ट्रस्ट का नाम बदलकर कोलकाता पोर्ट ट्रस्ट या सिंपली कह सकते हैं हम कोलकाता बंदरगाह का नाम चेंज करके इनमें से क्या किया गया है। तो ये एक्चुअली है कहाँ लोकेशन इसकी? ये पश्चिम बंगाल में है। अब कोलकाता जो बंदरगाह है, कोलकाता पोर्ट या केओपीटी, इसका नाम चेंज करके अब कर दिया गया है श्यामा प्रसाद मुखर्जी पोर्ट। श्यामा प्रसाद मुखर्जी पोर्ट किसका नाम है ये? कोलकाता पोर्ट ट्रस्ट का। जितने भी सवाल हमने पढ़े हैं उनको रिवर्स पढ़ के भी देखिए, किए हैं हमने, उनको रिवर्स पढ़ के भी देखिएगा कि श्यामा प्रसाद मुखर्जी पोर्ट किस बंदरगाह का नाम था, किस बंदरगाह सॉरी किस बंदरगाह का नाम है, तो ये कोलकाता पोर्ट ट्रस्ट का। अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखिए, कर्नाटक में स्थित जो हुबली रेलवे स्टेशन है इसका नाम चेंज किया गया है, अब क्या नाम है इसका? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, आंसर हो जाएगा इसका ए। जो हमारा हुबली, कर्नाटक में जो हुबली रेलवे स्टेशन है उसका नाम बदलकर अब श्री श्री सिद्ध रुधा स्वामी जी रेलवे स्टेशन किया गया है। अगला सवाल, नेक्स्ट वन देखिए, ये सवाल अभी पचास बार बताया आपको, मुगल सराय रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? ठीक है, तो ये ऐसे ही पूछा जाएगा, ये पंडित दीनदयाल उपाध्याय रेलवे जंक्शन या रेलवे स्टेशन।
नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखेंगे, इसको याद रखिएगा, सारे प्रश्न याद रखने हैं आज के इस लेक्चर के। हाल ही में किस हवाई अड्डे का नाम बदलकर छत्रपति संभाजी महाराज, नाम याद रखिए, छत्रपति संभाजी महाराज हवाई अड्डा किस एयरपोर्ट का नाम चेंज करके रखा गया है? तो ये है औरंगाबाद एयरपोर्ट। औरंगाबाद हवाई अड्डे को अब जो है छत्रपति संभाजी महाराज हवाई अड्डे के नाम से जाना जाएगा। और ये कहाँ पर है? ये है महाराष्ट्र में। ये कहाँ पर है? महाराष्ट्र में है। नेक्स्ट वन देखिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसमें माइन्यूट सा चेंज है बस। छत्रपति शिवाजी इंटरनेशनल एयरपोर्ट, जो छत्रपति शिवाजी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा है, इसका नाम चेंज किया गया है और नाम में भी बहुत छोटा सा ही डिफरेंस किया है इसमें। छत्रपति शिवाजी तक ऐसे ही है, इसमें बीच में क्या है, महाराज शब्द और इंट्रोड्यूस किया है इसमें, बाकी एज इट इज है। ठीक है, छत्रपति शिवाजी महाराज इंटरनेशनल एयरपोर्ट, अब ये नाम कंप्लीट हो गया है अपने आप में। ठीक है, पहले ये इतना ही नाम था इसका, तो ये हो गया इसका। नेक्स्ट वन, नेक्स्ट वन देखिए, सवाल नंबर अगला कुछ इस तरह है, अगरतला एयरपोर्ट, अगरतला एयरपोर्ट का नाम बदलकर क्या रखा गया है? तो इसको किया गया है, देखिए ये है कहां पर, ये त्रिपुरा में है, इसको याद रखेंगे, लोकेशन भी मैटर करती है अपनी, कभी पूछ लेता है परीक्षा में। त्रिपुरा में है ये, और इसको अब किस नाम से जाना जाएगा? महाराजा वीर विक्रम, महाराजा वीर विक्रम किशोर के नाम से। ठीक है, महाराजा वीर विक्रम किशोर एयरपोर्ट के नाम से। ये विक्रम ही है, विक्रम नहीं है। सवाल नंबर नेक्स्ट रहेगा, देखिए स्वच्छ भारत अभियान जो आया था उसमें जो स्वच्छ भारत है उसको एक नाम चेंज करने की बात की गई थी और वो सुंदर भारत में कन्वर्ट करने की बात की गई थी इसकी, तो इसका ऑप्शन सी। सवाल नंबर नेक्स्ट भी बेहद इंपॉर्टेंट है, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान का नाम बदलकर क्या रखा गया है? हाँ जी, तो इसमें हम बात कर रहे थे बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ को, इसका आप शॉर्ट फॉर्म में बोलना चाहें तो ट्रिपल बी पी के नाम से इसको जाना जाता है। अब इसको जो है रिनेम करने की बात की गई थी, इसका नाम बदला गया, आ, नाम बदला गया और इसका नाम ही क्या रखा गया, बदलाव। ठीक है, इसका नाम ही क्या है, बदलाव। और इसकी फुल फॉर्म क्या है, इसकी फुल फॉर्म है बेटी आपकी, बी फॉर बेटी आपकी, धन लक्ष्मी और विजय लक्ष्मी। ठीक है, बेटी आपकी, धन लक्ष्मी और विजय लक्ष्मी, इस बदलाव का फुल फॉर्म। इसको भी याद रख लेंगे। ये ट्रिपल बी पी यानी बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ कहाँ ये जो है कब शुरू की गई थी, 22 जनवरी 2015। ये डेट बहुत इंपॉर्टेंट है, ये कई बार पूछी हुई है परीक्षा में। एमएचआरडी के तहत इसको शुरू किया गया था। नेक्स्ट वन, चलिए इस सवाल का जवाब दीजिए। ट्रेन 18, ट्रेन 18 का नाम बदलकर क्या किया गया है? चलिए इस ट्रेन की बात करते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये हमारे लिए, ये ट्रेन हमारे देश के लिए, क्योंकि ये हमारे देश में तैयार हुई है पूर्ण रूप से ये ट्रेन, और इसमें जो है इंजन नहीं है, ये इंजन रहित ट्रेन है ये।
यानी हमारे देश में बनी पहली इंजन रहित ट्रेन है। इसकी स्पीड है 160 किलोमीटर पर आवर, यानी सेमी हाई स्पीड ट्रेन है जो कि डिस्टेंस ट्रेवल करती है दिल्ली टू वाराणसी। इसका नाम आपको बताना है। इसमें दो ऑप्शन एक जैसे दे रखे हैं, एक तो ऑप्शन सी और एक ऑप्शन ए। तो जल्दी जल्दी में आप ऊपर वाला भी लगा सकते हैं, वंदे मातरम एक्सप्रेस, बट ये नहीं है इसका आंसर, ये वंदे भारत एक्सप्रेस है। एग्जैक्ट नेम इसका क्या? Vande Bharat express. Next one, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है ये। व्हीलर द्वीप, व्हीलर द्वीप का नाम बदलकर क्या रखा गया है? पहले देखेंगे कि व्हीलर द्वीप है कहाँ पर। व्हीलर द्वीप की अगर लोकेशन देखोगे तो ये उड़ीसा है, ये भारत का पूर्वी तट है। ये साइड जो है ये भारत की पूर्वी साइड है, ये पश्चिमी साइड है। तो पूर्वी साइड में जो उड़ीसा राज्य है भारत का, उड़ीसा से इसके ये समुद्र लगा हुआ है, ये बंगाल की खाड़ी है। यहाँ अंदर बंग, बंगाली खाड़ी में 150 किलोमीटर जब आप आएंगे लगभग यहाँ, तो यहाँ पर एक आइलैंड है। इस आइलैंड का नाम है व्हीलर आइलैंड और इसी व्हीलर आइलैंड का जो नाम है वो डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम के नाम पर है, ऑप्शन ए। तो ये उड़ीसा सरकार ने किया है इसको, व्हीलर द्वीप का नाम change doctor APJ Abdul Kalam island किया है इसको। नेक्स्ट वन, चलिए अगला बेहद महत्वपूर्ण क्वेश्चन देखेंगे। सवाल नंबर नेक्स्ट है, हैवलॉक द्वीप जो है, हैवलॉक द्वीप का नाम बदलकर क्या रखा गया है? देखिए ये इनकी लोकेशन पूछ सकता है। पहले वाला अभी हमने देखा है वो व्हीलर द्वीप जो है वो उड़ीसा में है और ये हैवलॉक जो है, और इसके बाद अभी एक दो और पढ़ेंगे हम, इनकी लोकेशन जो है हम बता देते हैं आपको क्योंकि प्रश्न पूछा जाएगा ये। तो ये नाम जो चेंज किए गए थे 2018 में किए गए थे, लेकिन आज भी इंपॉर्टेंट है, परीक्षाओं में ये पूछे जाते हैं। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने क्या किया था साल 2018 में, इन्होंने अंडमान निकोबार, ये भारत के आइलैंड है, ये द्वीप समूह है, बहुत सारे द्वीपों के ग्रुप हैं यहाँ पर, है ना, द्वीपों के समूह। द्वीप क्या होता है? कोई भूमि का वो हिस्सा टुकड़ा जो चारों ओर से पानी से घिरा रहता है। तो अंडमान निकोबार के प्रधानमंत्री ने तीन द्वीपों के नाम चेंज किए थे। अब कौन कौन से हैं वो और क्या क्या नाम है उनके भी, चलिए याद रखने वाली बात है तीनों की तीनों ये। तो यहाँ याद रखेंगे इसमें तीन आइलैंड हैं अंडमान, अंडमान एंड निकोबार में, जिसको प्रधानमंत्री ने यहाँ घोषणा की थी और तीनों के नाम चेंज कर दिए। इसमें एक आइलैंड है रोस आइलैंड, जो रोस द्वीप है इसको इसको कन्वर्ट कर दिया, इसका नाम चेंज कर दिया, इसको नेताजी सुभाष चंद्र बोस द्वीप में बदल दिया। दूसरा है नील द्वीप, इसको जो है शहीद द्वीप कहा जाता है। और तीसरा है हैवलॉक द्वीप, हैवलॉक, हाँ, जो हैवलॉक द्वीप है ये अब स्वराज द्वीप है। तो सवाल हमारा इन तीनों में से कौन से पर है? हैवलॉक द्वीप पर है। इसका आंसर आप करेंगे, हैवलॉक द्वीप को क्या कहा गया? स्वराज द्वीप, तो आंसर डी। तो ये जानकारी आपको पता होनी चाहिए, सारे प्रश्न इससे संबंधित। नेक्स्ट वन, सवाल नंबर नेक्स्ट देखिए, अभी अभी देखा है हमने रोस आइलैंड, ये रोस द्वीप का नाम बदलकर क्या किया गया है। इन तीनों क्वेश्चंस को अलग से फ्रेम कर सकता है, हमने आपको एक ही जगह बता दिए। तो अभी देखा है नेताजी सुभाष चंद्र बोस आइलैंड कहा जाता है रोस द्वीप को। सवाल नंबर अगला भी इंपॉर्टेंट है ये सवाल। देखिए आईपीएल की एक टीम है Delhi Daredevils, Delhi Daredevils, इसका नाम बदला गया है। तो हमने यहाँ नाम बदलने वाले जितने भी प्रश्न हैं, चाहे किसी भी क्षेत्र में नाम बदले हों, सबको यहाँ कवर कर रहे हैं। तो इसका नाम दिल्ली डेयर डेविल्स था, अभी ये दिल्ली कैपिटल के नाम से है, दिल्ली कैपिटल इसका नया नाम है। नेक्स्ट वन, नेक्स्ट वन, सारे बेहद खास सवाल हैं आज के, जितने भी हमारे अभी सफलता वाले प्रैक्टिस सेट चल रहे हैं सब बहुत इंपॉर्टेंट है अपने आप में। Pragati Maidan metro station, Pragati Maidan metro station का नाम बदलकर क्या रखा गया? सबसे पहले ये पूछ लेगा कि कहाँ पर है ये, तो इसको आप जान रहे होंगे अगर आप दिल्ली आए होंगे कभी, तो ये प्रगति मैदान सॉरी प्रगति मैदान मेट्रो स्टेशन जो है ये दिल्ली में है। और इस पर जो है एक्चुअली यहाँ पर क्या हुआ है, इसको सुप्रीम कोर्ट मेट्रो स्टेशन भी अब कहा जाता है। अब इसका नाम चेंज किया गया है सुप्रीम कोर्ट मेट्रो स्टेशन। जो प्रगति मैदान है वहीं पर सुप्रीम कोर्ट है। आप जानते हैं सुप्रीम कोर्ट कहाँ है हमारे देश का? दिल्ली में है। और दिल्ली में इस सुप्रीम कोर्ट के पास जो सबसे नियरेस्ट मेट्रो था वो प्रगति मैदान मेट्रो स्टेशन था, और उसी प्रगति मैदान मेट्रो स्टेशन का नाम अब सुप्रीम कोर्ट मेट्रो स्टेशन है। सवाल नंबर नेक्स्ट, तो इसमें यह भी है दिल्ली में क्या होता है, अलग अलग जो है लाइन चलती है मेट्रो की, तो ये कौन सी लाइन पर है? ब्लू लाइन मेट्रो पर है ये, ये ब्लू लाइन मेट्रो पर है प्रगति मैदान या फिर सुप्रीम कोर्ट मेट्रो स्टेशन। सवाल नंबर नेक्स्ट देखेंगे, दिल्ली में एक रोड है, इसका नाम है औरंगजेब रोड। इसका नाम चेंज किया गया है और अभी फिलहाल में क्या है, इसका नाम है कलाम रोड। कलाम रोड है या फिर आपको मिलेगा पूरा नाम मिलेगा कंप्लीट एपीजे अब्दुल कलाम रोड, ठीक है। ऑप्शन की बात हम कर रहे हैं अभी, तो सिंपली यहाँ पर क्या है, कलाम रोड या एपीजे अब्दुल कलाम रोड। चलिए नेक्स्ट और भी इंपॉर्टेंट सवाल है ये भी, फिरोज शाह कोटला स्टेडियम का नाम बदलकर क्या किया गया है? इनकी लोकेशन भी आपको पता होनी चाहिए। तो फिरोज शाह कोटला स्टेडियम है कहाँ पर? दिल्ली में है। तो इसको पूर्व वित्त मंत्री अरुण जेटली के नाम पर किया गया है। तो ये क्या हो गया अब? अरुण जेटली स्टेडियम। अरुण जेटली स्टेडियम नाम है फिरोज शाह कोटला स्टेडियम का। नेक्स्ट वन देखेंगे, इकाना अंतर्राष्ट्रीय, सवाल नंबर अगला है इकाना अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम, इसका नाम चेंज किया गया है। अब पहले ये देखेंगे है कहाँ पर ये, तो इकाना इंटरनेशनल जो क्रिकेट स्टेडियम है ये लखनऊ में है। देखिए तो इसका अब नाम हो गया है अटल बिहारी वाजपेयी अंतर्राष्ट्रीय स्टेडियम। सिंपली ऑप्शन में तो ये है, लेकिन इसका पूरा नाम अब हो गया है, पहले इतना था ये इकाना क्रिकेट स्टेडियम, अब हो गया है B S sorry B R S A B V complete name है इसका, ये साथ में जोड़ते हुए। तो इसको हम बोलेंगे भारत रत्ना भारत रत्ना श्री अटल बिहारी वाजपेयी इकाना क्रिकेट स्टेडियम। तो ऑप्शन है इसका सही आंसर। सवाल नंबर नेक्स्ट देखिए, विश्व के सबसे बड़े स्टेडियम मोटेरा स्टेडियम का नाम क्या रखा गया है? ये विश्व का सबसे बड़ा स्टेडियम है और ये कहाँ पर है? अहमदाबाद गुजरात में है ये। और इसका नाम क्या है अब? सरदार पटेल स्टेडियम इसको कहा जाता है। मोटेरा स्टेडियम को ही अब क्या कहा जाता है? सरदार पटेल स्टेडियम। सवाल नंबर नेक्स्ट देखिए, छत्तीसगढ़ की राजधानी का नाम बदलकर क्या किया गया है? जिसे छत्तीसगढ़ की राजधानी नया रायपुर है, लेकिन उसका नाम चेंज अब कर दिया है। ये क्या है? अटल नगर कर दिया है इसकी राजधानी को अब अटल नगर। नेक्स्ट वन देखिए, कांडला बंदरगाह, कांडला पोर्ट जो है इसका नाम चेंज किया गया है। अब क्या हो गया ये? दीनदयाल बंदरगाह हो गया, कांडला बंदरगाह अब दीनदयाल। अब यह है कहाँ पर इसकी लोकेशन?
आ, ये कौन से स्टेट में है? गुजरात में है। सवाल नंबर अगला भी इंपॉर्टेंट है, चेन्नई रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर क्या रखा गया है? तो ये है Puratchi Thalaivar, Puratchi Thalaivar doctor M G Ramachandran central railway station इसका पूरा नाम है। ये आर एल और है रेलवे स्टेशन को, Puratchi Thalaivar doctor M G Ramachandran central railway station Chennai railway station का नाम है नया। नेक्स्ट वन देखिए, फिर से यूपी का आ गया है हमारे लिए। तो सुल्तानपुर जिला जो है, सुल्तानपुर जो शहर है, इसका नया नाम क्या है? ये है कुश भवनपुर। कुश भवनपुर इसका नया नाम है। सवाल नंबर नेक्स्ट देखेंगे, जो चेनानी नासरी सुरंग है इसका नाम चेंज करके अब क्या किया गया है? तो जम्मू कश्मीर की है ये टनल। जम्मू कश्मीर की जो चेनानी नासरी सुरंग है ये 9 किलोमीटर लंबी सुरंग है। ये जम्मू और श्रीनगर के बीच की डिस्टेंस को ये 31 किलोमीटर कम करती है। ये सवाल हमने बहुत पहले डिस्कस किया था अभी किसी एक करंट अफेयर्स में। तो इसका नाम बदल के क्या किया गया है? श्यामा प्रसाद मुखर्जी टनल कर दिया है। नेक्स्ट वन, ये भी अच्छा सवाल है। यहाँ देखिए, केंद्र सरकार के द्वारा रोहतांग सुरंग, रोहतांग सुरंग का नाम चेंज किया गया है। अब ये क्या है? तो केंद्र सरकार ने हिमाचल और लेह को जोड़ने वाला जो एक पास है दर्रा, रोहतांग दर्रा है, यहीं पर एक टनल बनी हुई है जिसे हम रोहतांग सुरंग या रोहतांग टनल कहते हैं। इस टनल का नाम अब अटल टनल हो गया या अटल सुरंग इसको कहा जाएगा। नेक्स्ट वन, नेक्स्ट वन देखेंगे, जम्मू कश्मीर के ऐतिहासिक सिटी चौक का नाम बदल करके क्या कर दिया गया है? तो इसको कहा जाता है अब भारत माता चौराहा या भारत माता चौक है ये। तो इसका ऑप्शन ए हो जाएगा। चलिए इसको याद रखेंगे, जो बोगीबील पुल है इसका जो नाम है ये क्या है? अटल सेतु है ये। सवाल नंबर अगला देखिए, ये है झारसुगुड़ा हवाई अड्डा है, झारसुगुड़ा एयरपोर्ट है। ये कहाँ का है ये भी पूछ सकता है। तो ये उड़ीसा में है, उड़ीसा का एयरपोर्ट है। इसका नाम चेंज किया गया है और इसको नाम चेंज करके बनाया गया है वीर सुरेंद्र साई हवाई अड्डा। नेक्स्ट वन, नेक्स्ट वन देखेंगे, जो शिमला है हिमाचल प्रदेश की राजधानी, इसके नाम को बदलने के लिए विचार चल रहा था, तो इसके प्रस्ताव पर विचार किया जा रहा था। तो जिसका नया नाम जो सोचा गया था वो क्या था? श्यामला। इसको याद रखेंगे, श्यामला, ठीक है। नेक्स्ट वन देखिए, साबरमती घाट का नाम बदलकर क्या किया गया है? ये गुजरात में है और इसको अटल घाट के नाम से अब जाना जाता है। सवाल नंबर नेक्स्ट देखिए, ये भी अच्छा सवाल है। जो नौगढ़ रेलवे स्टेशन है इसका नाम चेंज किया गया है, अब ये सिद्धार्थनगर रेलवे स्टेशन के नाम से जाना जाएगा। ये जो है नेपाल बॉर्डर पर स्थित है ये एक्चुअली। नेक्स्ट वन, सवाल नंबर नेक्स्ट देखिए, किस देश ने डॉक्टर हरिवंश राय बचपन सॉरी डॉक्टर हरिवंश राय बच्चन जो कि अमिताभ बच्चन के पिताजी हैं, इनके नाम पर एक चौराहे का नाम रखा है। तो ये कौन सा शहर है, कौन सा देश है? ये पोलैंड है। पोलैंड ने जो है, पोलैंड में एक शहर है, इसका नाम है ब्रोकला। ब्रोकला शहर में जो है एक चौराहे का नाम जो हरिवंश राय बच्चन के नाम पर ये रखा हुआ है, ठीक है। तो पहला ऑप्शन हो जाएगा।
इस क्वेश्चन को अभी पढ़ा है हमने। देखिए कोई भी क्वेश्चन को जो है दो तरह से पूछा जा सकता है रिवर्स करके उसको। तो किस रेलवे स्टेशन का नाम सिद्धार्थ नगर किया गया? अभी देखा हमने जो नौगढ़ रेलवे स्टेशन है उसी को सिद्धार्थ रेलवे स्टेशन बनाया गया है। अब कुछ और चेंज नेम है, अब उनको डायरेक्टली देख लेते हैं हम लोग। चलिए एक बार लास्ट पे नज़र और डाल लेते हैं। उत्तर प्रदेश में एक चिड़ियाघर बनने जा रहा है गोरखपुर में। ये किसके नाम पर है? शहीद अशफाक उल्ला खां के नाम पर है ये चिड़ियाघर, यूपी के गोरखपुर जिले में। अब नेक्स्ट देखेंगे, चलिए लास्ट पर नज़र डाल लेते हैं अपनी। जो मंडूवाडी रेलवे स्टेशन है इसका नाम चेंज करके क्या कर दिया गया है? बनारस रेलवे स्टेशन। और मुंबई सेंट्रल रेलवे स्टेशन को अब नाना शंकर सेठ स्टेशन के नाम से जाना जाता है। और जो भोपाल मेट्रो स्टेशन है उसको राजा भोज नाम चेंज कर दिया गया है। और हैदराबाद कर्नाटक क्षेत्र को कल्याण कर्नाटक क्षेत्र में कन्वर्ट कर दिया गया है। तो ये सारे नाम चेंज थे जितने भी आज हमने देखे हैं इस वीडियो के अंदर। मुझे लगता है साठ से ज़्यादा नाम हो गए हैं और इन्हीं में से आपको परीक्षा में कोई दो से तीन नाम ज़रूर मिलेंगे। चलिए तो आज की क्लास को यहीं पर ख़त्म करते हैं। वीडियो अगर आपको पसंद आया तो इसको लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और कमेंट में लिख के बताइए कैसा लगा आपको। ये हमारा कंप्लीट हो गया है, इसमें जो सिटीज़ के नाम, प्लेसेस के नाम चेंज किए गए थे। अब नेक्स्ट किसी वीडियो में हम किसी और टॉपिक पर इसी तरह से करेंगे, है ना। तो ये आप ढेर सारे क्वेश्चंस हो गए आपके लिए इस वीडियो में इतने कम समय में। चलिए थैंक यू सो मच.